क्रेटिव यामिनियार्ट आज मैं आपके संक्षर करने वाली हूँ नैश्रल न्यूड मेकप लुक और उसके लिए मैंने इस लुक को क्रियेट किया है तो काफी सिंपल है ज्यादा है वी नहीं है बहुत इजी है बहुत ही अफॉर्डिबल प्रोड़क्स आप इस मेकप को कर सकते हैं इसे आप क्यारी कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि पार्टि में आप सिंपल से दिखें या सिंपल मेकप करना पसंद करते हैं जैसे कि मैं एक मैंने गेट रेडी विद मी भी आपके संग शेयर किया था उसमें भी इसी तरीकी का कुस सिंपल सा लुक शेयर किया थ तो कुछ प्रोड़क्स आपको जो सूट होते हैं, जैसे कि मैंने, I think स्रिफ एक संस्क्रीम ही जो है, वही यूज की होगी, ये 300 रुपीज की रेंज ही है, तो अपने अकॉर्डिंग आपके स्किन पर सूट होती है, वह भी यूज कर सकते हैं, आपको अलग से कुछ भी नहीं खरीदना होगा, इसे आप डे टाइम की पाटी में कर सकते हैं, या आप कहीं कैजूली जा रहे हैं, बट आप थोड़ा मेक अप करना चाहते हैं, और ज्यादा हैवी भी फील नहीं कराना चाहते हैं, तो भी आप इस लुक को कर सकते हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आती के लिए जिसे मेरे लिप्स हैल्दी दिखेंगे, और राइनस नहीं रहेगी, लिबाम यूज करना सवरूरी है, बिकॉस की विंटर चल रहा है, नेक्स मैंने यूज किया है, निव्या का मॉस्टराइजिं क्रीम, यह एलो हाइडरेट क्रीम है, तो आपके फेस को बहुत अ लगाके मैं अच्छे से ब्लेंड कर रहा हूँ, नेक्स मैं यूज कर रही हूँ, और एक जो लिएक ही कोडिन करूगे, और ब्लेंडर की हैल्च से, आपको प्रोइडर कर रही है, आपको अच्छे से, बहुत ही क्रीमी है, यह इस ठीक, बहुत अच् laughs आपको प्रोवाइट करती है तो डेली बेस इसके लिए बहुत अच्छी है अगर कोई नेश्रल लुक करना जाने तो उसके लिए भी बहुत अच्छी है नेक्स मैं यूज़ कर रहे हूँ मैक का कॉमपैक और इससे अपने पुरे फेस को सेट कर लूँगी तो यह मेरा फेवरेट कॉमपैक है इसलिए मैं इससे यूज़ कर रहे हूं ताकि जादा फेस पे ड्राइनस और पैच ही ना दिखे है अपने आइब्रोज को फिलन करने के मैं यूज़ कर रहे हूँ है चार का आइब्रोपोमे इंदी शेड ब्राउन और इंदी शेड जीरो थ्री और ब्राउन शेड लेकर के अपने आइब्रोज को फिलन कर रहे हूं तो एक एंगल ब्रश की हेल्ट से इससे मैं नैशरली फिलन कर लूँगी जादा बोल्ड नही कर रही हूँ आइब्रोज को फिलन और एक स्पूली की हेल्ट से इससे अच्छे से कोम आउट कर लूँगी तो सारा प्रोड़क्ट जो है वह अच्छे से डिस्टिब्यूट हो जाएगा और नैशरली आइब्रोज फिलन लगेगी नेक्स में ले रही हूँ ऐसे फार कई आ जादा हाश आपका आई मेकप ना दिखे तो इसे मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है एक ब्लेंडिंग ब्रश की हल्प से और नेक्स में ले रही हूँ लाइनर तो लाइनर के लिए मैंने लिया है माल्यो का स्केच लाइनर यह बहुत अच्छा वाटर प्रूव लाइन आपको आइलिशिस लगाने की सर्वत नहीं पड़ेगी नेक्स मैंने लिया है ब्लू हैवन का डायमन ब्लश और इंदी शेड फाइड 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 और अपने फेस को पिल्कुल लाइट हैंड से हाइलाइट कर रहे हूं थागी मेरा फेस जो है ग्लोई दिखे लिप्स फाइनल लुक यू कैन सी कुछ इस तरीके से टर्न आउट हुआ है इसमें मैंने हलका सा पिंक कलर टच करके जो है अपना आई मीकप कम्प्लीट किया है यूँकि मैंने पिंक कलर का ड्रेस पना है आप चाहें तो प्रॉपर ब्राउन कलर का भी रख सकते हैं आपकी अकॉर् क्या है कि किस लुक के संग आपको किस तरीकी का लिप्शिक कलर जो है वेयर करना चाहिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा जो कि बिल्कुल फ्री है पासी में एक बैल आइकन है कि उस पर भी क्लिक कर दीजेगा तो आने वली सबी वीडियो से आप नौटिफाइट हो पाएंगे थैंक यू फो वाचिंग आइस शेक ब्लस